जारे कि नई सिख्षानीती लागू करने में अब नहीं होगा देरी और सिख्षक बनने की राज हो है अब आसान नहीं होगा और इसे लागू करने की बात करें तो आपको बता दे इसको लेकर के तयारी तेज कर दी गई है और माना जा रहा है कि जुलाई के जो है पहले हफ्त के लिए उन्हें NTA यानि कि नेशनल टेस्टिंग एजनसी जो है एक एक्जाम कंड़क्ट करेगी उन्हें भी आपको क्वैलिफाई करना होगा और टीटी आपको पास तो करना ही करना है और इसके अलाबा आपका जो है इंटर्व्यू भी होगा जिहां अब आपको इंटर्व करने में सरकार कटी लंबह इंतिजार नहीं कराएगी इसको लेकर कि तैयारी तेश कर दी गई है और शिलहाल त्युज्ञा के तहट जो लागू कर दिया stripped कर दिया जाएगा जिहां जो शिक्षानीती बनने का काम जो है इस पर जो है अभी काम जो चल रहा था वो द्राप्टिंग वगेरे का 2015 से ही चल रहा था लेकिन यह तयार होने में 2019 लग गया है और एक बाद तया है कि जुलाई के पर्थम हपते में जो है यह लागू कर दिया जाएगा फिलाल इस पर यहाँ पर आप देख सकते हैं मोधी सरकार ने अपने एजन्दे में से परमुक्ता से साबिल किया है और इस बीच सरकार ने नई सिक्षानीती सुझावों पर पधानमंत्री कारिया लाइकी भी जो है पहने दजर रस बात यह है कि इस सिक्षानीती को लागू कर अगर नहीं होना चाहिए तो क्यों नहीं होना चाहिए यह सभी फिडवाय का आप यहाँ पर भेज सकते हैं आपको बेटा दे 30 जून तक जो है इसका लास्ट डेट है और जुलाई के पर्थम हपते में पहले हपते से ही जो है माना जा रहे किसे लागू कर दिया जाएगा अंतुम रूप दे दिया जाएगा कहीं कहीं आने वाले समय में कहा जा सकता है कि सिक्षक बनने की राह जो है बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाएगा जो फिलहाल जैसे कि आपको जानकारी होगा कि टुटी परिक्षा पास करने के बाद जो है मैक्सिमम राजियों में सिक सिक्षक बन जाते हैं अवयारती लेकिन आने वाले समय में ऐसा नहीं होगा अब उन्हें 2-3 से से होकर गुजरना होगा पहले तो टुटी के परिक्षा पास करना होगा इसके बाद जो है निशनल टेस्टिंग एजनसी परिक्षा आरजित करेगी यह भी परिक्षा आपको मेरा इंटर्व्यू यह भी आपको पास करना होगा तो कुल मिला कर यह सभी परिक्षा पास करने के बाद आप सीख्षक बन सकते हैं से लेडी के बाद करें तो आपको बता दें से लेडी में भी बढ़ोत्री की जाएगे जब इस तरह के अगर नियम लाग होगा देखबात करने कंद्वार कर देखबाए मोच आपको पास के कर दुक्रात था कर देख़ जाएएभ कल कर देख़ी जाएति दो एवागा टी